इनको देख के आप बोल सकते हों कि ये वर्दी में हैं द्यूटी पे हैं किसी भी ना तो ड्यूटी नमस्कार जी नहीं ये समझाई ये हमारे कहने के बाद आप लोग का कभी विजिट नहीं करते हैं क्या कि कहां पर ये ड्यूटी पे आपके अधिकारी है आपके अधिकारी के पास में अगर आईडी नहीं है तो ये कैसे यहां ड्यूटी पे आ गए हैं जिनको देख के कोई नहीं बोल सकता ही कि पुलीस ओफिसर है आप चार ये कॉंस्टेबल रखे हैं ये अभी बैल्ट मेरे कहने के बाद ये बैल्ट लगा रहे हैं ये देखिए आप ड्यूटी पे कम और वसूली में ज्यादा लग रहे हैं यहां पर देखिए आप करें तो ठीक से ड्यूटी कराएं नहीं तो यहां से उठके आप नहीं जाए नहीं अगर ये चीज़ बैवस्ता नहीं बनाए आटियो साब बहुत भारी पड़ जाएगा अपनों के लिए समझाईए इनको आप आपके पास में अगर वीडियो कॉलिंग हो तो आप इसमें वीडियो कॉलिंग करेंगे प्लीज इसमें वीडियो कॉलिंग कर सकते हैं क्या मैं यहीं कहना है कि अगर कोई आपके अधिकारी रहते हैं तो उनका सेंस तो ऐसा होना चाहिए इनके बेज बूसा से कौन बोल सकता है कि यह सब इसके पास आई दी नहीं है कोई भी आप ने चाह सकता है यह जो वसूली के लिए ख़ड़े रहते हैं नहीं आप देखना पड़े गा यह चीजें आप लोग ऐसा नहीं छोड़ सकते हैं यह हमारा जिला है हमारे जिले में हम पर कोई प्रस्दे नहीं उठा सकता है कि यहां पर जैसे कोई वसूली हो रही हो और आप बोल रहे है आटियो का काम कर रहा है यह अधिकारी लग रहा है आपको किसी भी इस तर पर मुझे लग नहीं रहा जिसके पास में आईडी नहीं हो मैं कैसे मालनू कि यह यहां का आपको जो करना है वो करें जाई यह भाई बाहर आउट बिल्कुल आप हमारे जीले से बाहर हो जाईए आप भी भाई जलिए बाहर हमारे जीले से बाहर चुछावाणी जप्सकी ज़ाडी हुआ है अ अ आपको निज़ेखना न परकारी सब्सक्राइब आज के बाद से आपको निज़ेदा में अगा है तर इदर किनादेर कि अगर आप कि जाईए आज इंके हैसास लोगा पहरी बाद नहीं यह गलत है यह किसी को लुटने की पर्मिशन नहीं देंगे और अब यह बहुत गलत तरीका है यह गाड़ी किसी को लिए अगर आप यह वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें धन्यवाद